और आज हम दूसरी आशिश को देखेंगे जो वो अपने लोगों पर रखना चाहते हैं या उन्हें देना चाहते हैं गिंती की किताब अध्याच है और उसके बचन 27 में यहवा कहता है कि आरुन जब तू मेरे नाम से मेरे लोगों के उपर मैं इस आशिश को उचारेगा तो मैं स्वैम आकर कुन आशिश दूँगा आज निश्चही आप इन आशिशों को प्राप्त करेंगे यहवा अपने मुख का प्रकाश तुम सब पर चमकाए आज परमेश्वर अपने मुख को और उसके प्रकाश को आप पर चमकाएगा और उसका जीवन जो है पूरी तरह बदल गया वो एक सामर्थी प्रचारग बन गया और तमिलनाडू में उसने असी कलिस्याओं की स्थापने गया स्वर्ग में परमेश्वर के उस सामर्थ को देखी जो महान है जो कुछ उसके सामने आता है वो सारी चीजों को प्रकाश वान करता है प्रकाशित्वा के पांच उसका बचन 11 कहता है स्वर्ग में तो करणों करणों दूथ है और वे हमेशा सवसामर्ती परमेश्वर की पुस्तिति में ख़ड़े रहते है उसके उस अध्वुत प्रकाश के सामने वो खड़े रहते है और इसलिए प्रकाश यत्वा के दस उसका वचन एक कहता है जब परमेश्वर के उपस्रित से एक स्वर्वर्दूत जो है इस पृत्वी पर आया तो उसका प्रकाश पूरे संसार में फैल गया क्या एक मनुष्व के साथ ही हो सकता है क्या एक मनुष्य साथ ऐसा हो सकता है हाँ बाइबल बताती है कि मुसा नाम के एक व्यक्ति के साथ ये हुआ निरगमन 34, 26 और 29 वचन में हम पाते हैं मुसा जो था परमेश्वर का भोईश्वक्ता था परमेश्वर उसे एक परवत के चोटी पर लेकर रके गए वो परमेश्वर ये हुआ के साथ 40 दिन और 40 रात तक वह रहा और जब वो नीचे उत्रा तो वह तो दैदी प्रिमान था उसके चेहरे से परमेश्वर की महमा जो थी रोशन हो रही थी और उस महमा को लोग जो थे सहन नहीं कर सके साथ ही बाइबल बताती है मुसा जो था परमेश्वर की ज्यान की आत्पा से परिपून था बाइबल हमें ये शया 11 उसके बचन दो में या बाद भी बताती है जब पवित्राद पर किसी व्यक्ति के उपर आता है तो तीन बाते इसके उपर आती है बुद्धी की आत्मा और समझ की आत्मा और उसके साथ ज्यान की वही आत्मा तो ये जो बुद्धी की आत्मा थी वो मुसा के उपर में आई सबोपदेशक आट और उसका बचन एक कहता है कौन है जो बुद्धिमान पूरिश की तरह है क्योंकि उसके हिरदे के अंदर बुद्धी जो है उसके चेहरे को रौशन कर देती मेरे प्रिये भाईयो और प्रिये बहनो हो सकता आज की रात आपका चेहरा काला पड़ा हुआ है उसमें स्याही चाही हुई है और शर्म के कारण से आपका चेहरा जो है पीला पड़ा हुआ है बस थोड़ी ही देर में परमेश्वर जो है आपके ऊपर में रौशन होने वाला है चमकने वाला है और आपका चेहरा जो हो दबकने लगेगा हमारे बहमुल्य स्वर्गी पिता हम चाहते हैं पिता कि आप हमारे आत्मा प्राण और शरीर को बल दे हम आपके सामने नम्र होते हैं पिता इस प्रोग्राम को देखने वाले हर एक वेक्ती के जीवन को सपर्ष कीजिए हर एक वेक्ति आपके और देखने पाएं और अपने जीवन में ये आशिश प्राप्त करें प्रभू हर एक के जीवन में ये अनुग्रह हुँ देलिए जब भी वो किसी परिशानी तकलीफों और परिक्षाओं में से जाते हैं आप उन पर अनुग्रह कीजिए प्रभू इन पर अनुग्रह कीजिए कि आपके चर्णों पर रहा देखते रहें परिवार की रूप में आप इन पर अनुग्रह कीजिए कि एकटा में आकर ये आपकी रहा देखते रहें मैं जानती हूँ कि जैसे एक्ता में होकर यह प्रात्ना करते हैं प्रभु की बार्ट जो होते हैं इनके जीवन पर प्रभु का अनुग्रह होगा इन पर यह अनुग्रह उंडेलिय श्वामी इन में प्रात्ना की आत्मा होने पाए हर सुभह ये परिवार के रूप में इसे शुरू करे और आपके चरणो पर आपकी रहा देखते रहे इस प्रोग्राम को देखने वाले हर एक लोगों पर ये आशिश उंडेली है हर एक में ये बोज होने पाए प्रभु कि आपके चर्णों पर रहा देखते रहें पिता आत्मा में है पिता इन्हें बल देते जाएं प्राण में बल दे और मन में आप बल दीजिए असीम रूप में पवितरात्मा से ने भर दीजिए पिता पूरा परिवार ये आशीश प्राप्त करें अभी जैसे प्रात्ना करते हैं इन पर अनुग्र कीजिए प्रभु ये प्रात्ना की सामर्थ को प्राप्त करें प्रभु पूरे प्यास से होकर ये प्रात्ना करने वाले बने एक मिनिट भी ये विर्थ करने वाले न बने इनके दिल को आप जोड़ दीजिए और व्यक्ति के तुरूप में ये आपकी उपस्तिती में समय बिताने वाले व्यक्ति हो जाए इनहें सिखाईए प्रभू कि आपके चर्णों पर कैसे समय बिताए सुन्दर तरीके से इनका मारदर्शन और अगवाई कीजिए जो पवित्रा आत्मा मांग रहे हैं उन्हें आप भर दीजिए पवित्रा आत्मा के नौवरदानों से इने भर दीजिए अपनी महिमा के लिए इनका उपयोग कीजिए आप इन पर विशेश अनुगर कर रहे हैं कि ये परमेश्वर के चर्णों पर रह देखें ये सारी आशिश देने के लिए में आपका धनिवात करते हैं ये पूरे महीने ये परमेश्वर की बहतायत के आशिश को प्राप्त करें In Jesus' name we pray, Amen. येशु के नाम में हम रात्ना करते हैं, Amen.